आइए जानते हैं शादी के पहले और बाद में किस किस से चक्कर चलाया दीपिका पादुकोण ने। सिद्धार्थ माल्या, बिजनेसमैन विजय माल्या के बेटे सिद्धार्थ के साथ दीपिका के रिश्ते ने खूब लाइमलाइट लूटी थी। सिद्धार्थ के साथ दीपिका काफ़ी लंबे समय तक रिलेशन में रही, लेकिन दीपिका सिद्धार्थ के लिए सीरियस नहीं थी। रिपोर्ट के मुताबिक सिर्फ़ बॉलीवुड में काम पाने के लिए दीपिका विजय माल्या की लोकप्रियता और ताकत का इस्तेमाल करने के लिए इस रिश्ते में थी। सिद्धार्थ के अलावा दीपिका उस वक्त किसी और को भी डेट कर रही थी। जब ये बात सिद्धार्थ को पता चली तो उन्होंने दीपिका से ब्रेकअप कर लिया। उपेन पटेल, दीपिका को लेकर इंडस्ट्री में थोड़े समय के लिए ऐसी अफवाहें रही हैं कि वह उपेन पटेल के साथ भी अफेयर में रह चुकी हैं। हालाँकि ये रिश्ता दीपिका के लिए सिर्फ़ एक टाइम पास था। खबरों की माने तो दीपिका ने उपेन को भी चीट किया था, जिसके बाद उपेन से उनका ब्रेकअप हो गया। मुजम्मिल इब्राहिम, दीपिका थोड़े समय के लिए सुपर मॉडल और एक्टर मुजम्मिल के साथ रिलेशनशिप में थी, लेकिन फिर दीपिका को क्रिकेटर महेंद्र सिंह धोनी से प्यार हो गया और मुजम्मिल को चीट करते हुए दीपिका धोनी के साथ रिलेशनशिप में आ गई। महेंद्र सिंह धोनी धोनी और दीपिका के रिश्ते ने खूब लाइमलाइट लूटी थी। यहाँ तक धोनी ने यह भी कबूल किया था कि उन्हें दीपिका पर क्रश था। हालाँकि दीपिका इस रिश्ते से भी ज़्यादा सेटिस्फाई नहीं रही और उनका दिल फिर युवराज सिंह पर आ गया। युवराज के खातिर दीपिका ने धोनी को चीट किया था। युवराज सिंह धोनी से ब्रेकअप के बाद जब दीपिका युवराज के साथ रिश्ते में आई, तब युवराज इस रिश्ते को लेकर काफ़ी सीरियस हो गए थे। हालाँकि दीपिका अभी भी इस रिश्ते को लेकर ज़्यादा श्योर नहीं थी। खबरों की माने तो युवराज के साथ रिश्ते में रहते हुए दीपिका का दिल रणबीर कपूर पर आ गया था, जिसके बाद दीपिका ने युवराज को चीट करते हुए रणबीर को डेट करना शुरू किया था। निहार पांड्या। दीपिका के मुंबई आने के बाद निहार उनके पहले बॉयफ्रेंड थे। रिपोर्ट्स की माने तो दोनों की मुलाकात 2005 में एक एक्टिंग स्कूल में हुई थी। दोनों करीब तीन साल तक लिव इन रिलेशनशिप में रहे। हालाँकि कमिटेड होने के बावजूद दीपिका निहार से चीट कर रही थी, जिसके चलते इन दोनों का ब्रेकअप हो गया। रणबीर कपूर। फ़िल्म बचना ए हसीनों के सेट पर रणबीर और दीपिका की लव स्टोरी शुरू हुई थी। रणबीर ने दीपिका को एक अवार्ड फ़ंक्शन के दौरान प्रपोज भी किया था और दोनों लगभग तीन साल साथ रहे। हालाँकि दीपिका का ये रिश्ता भी ज़्यादा दिन तक नहीं चला। ये रिश्ता भी चीटिंग की वजह से टूट गया था। रणवीर सिंह। काफ़ी लंबे समय तक डेट करने के बाद दीपिका ने रणवीर सिंह से शादी कर ली। लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि रणवीर के साथ रिश्ते में होते हुए भी दीपिका ने उन्हें चीट किया था। अपने हालिया इंटरव्यू में दीपिका ने खुलासा किया कि रणवीर सिंह के साथ रिलेशनशिप में रहते हुए दीपिका कई अन्य पुरुषों को डेट कर रही थी।